महाराष्ट्र में 20 नवंबर को विधानसभा चुनाव की वोटिंग से पहले सोयाबीन का मुद्दा गरमाया हुआ है। दोनों पार्टियाँ सोयाबीन किसानों को साधने के चक्कर में लगी हुई हैं। बता दें कि मध्य प्रदेश के बाद महाराष्ट्र में सोयाबीन की सबसे अधिक खेती होती है। ऐसे में दोनों दल विधानसभा चुनाव में इसे बड़ा मुद्दा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी बीच शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक रैली में कहा कि सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP अब छह हजार रुपये प्रति क्विंटल करेंगे। वहीं इस समय राज्य के ज्यादातर मंडियों में सोयाबीन का दाम 4200 से 4500 रुपये प्रति क्विंटल ही है, जो चार हजार आठ सौ बानवे रुपये की तय MSP से कम है। सोयाबीन का सही दाम न मिलने से किसान काफी परेशान हैं। इसी बीच राहुल गांधी ने हाल ही में सोशल मीडिया मंच पर जारी पोस्ट में कहा, सोयाबीन की कीमतें 2021 में दस हजार रुपये तक थीं, लेकिन अब किसान MSP से भी कम दाम में बेचने को मजबूर है। दरअसल सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये है, लेकिन किसानों को चार हजार दो सौ रुपये के आसपास या उससे भी कम पर बेचना पड़ रहा है। कई किसानों को तो और भी कम कीमत मिल रही है। अच्छी उपज के बावजूद सही दाम नहीं मिलने से सोयाबीन के किसान बेहद परेशान हैं। सोयाबीन उत्पादन के मामले में मध्य प्रदेश देश के अन्य सभी राज्यों में अव्वल है। आंकड़ों के अनुसार देश में कुल उत्पादित होने वाले सोयाबीन में मध्य प्रदेश में अकेले अड़तालीस दशमलव शून्य सात फीसदी उत्पादन होता है। वहीं मध्य प्रदेश के बाद दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र है, जहां कुल पैंतीस दशमलव सात आठ फीसदी सोयाबीन का उत्पादन किया जाता है और इसके बाद राजस्थान है, जहां कुल आठ दशमलव चार नौ फीसदी सोयाबीन का उत्पादन किया जाता है। वहीं मध्य प्रदेश में 25 अक्टूबर से सोयाबीन की खरीद शुरू हो चुकी है। खास बात यह है कि सोयाबीन की खरीद किसानों से MSP पर पहली बार की जा रही है। इसी बीच कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने एक आदेश जारी कर कहा है कि खरीफ 2024 से 25 सीजन में मूल्य समर्थन योजना के तहत सोयाबीन की खरीद में नमी की मात्रा 15 परसेंट तक कर दी है। सरकार ने सोयाबीन खरीद के नियमों में ढील दी। खरीफ 2024 से 25 सीजन में मूल्य समर्थन योजना के तहत सोयाबीन की खरीद में नमी की मात्रा 15 परसेंट तक स्वीकार की जाएगी। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने एक आदेश जारी कर कहा है कि किसानों की तरफ से आ रही मांग के आधार पर यह फैसला लिया गया है। इससे पहले सोयाबीन में नमी की मात्रा 12 परसेंट से अधिक होने पर खरीद नहीं की जाती थी। Bureau report, market times TV.